प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
26 जून शुक्रवार। पहला पाठ राजाओं का दूसरा ग्रंथ, अध्याय 25, पद संख्या 1 से 12 तक। सिदकिय्याह के राज्यकाल के नौवें वर्ष में दसवें महीने के दसवें दिन बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर अपनी समस्त सेना के साथ यरूशलेम पर आक्रमण करने आया। उसने नगर के सामने शिविर डाला और उसे चारों ओर से घेर लिया। यह घेराबंदी सिदकिय्याह के राज्यकाल के दसवें वर्ष तक बनी रही। उस वर्ष के चौथे महीने के नौवें दिन नगर की चरदीवारी में दरार की गई, क्योंकि नगर में अकाल पड़ा था और खाने के लिए लोगों के पास कुछ नहीं रह गया था। यद्यपि खलदई नगर के चारों ओर पड़े हुए थे, फिर भी सब सैनिक राजकीय उद्यान के पास की दो दीवालों के बीच वाले फाटक से रात को नगर से बाहर निकले और अरबा की ओर भाग गए। खलदइयों की सेना ने राजा का पीछा किया और उसे यरीहो के मैदान में घेर लिया। उस समय तक उसकी सारी सेना तितर-बितर हो गई थी। खलदियों ने राजा को पकड़कर रिबला में बाबुल के राजा के सामने उपस्थित किया। वहां नबूकदनेस्सर ने सिदकिय्याह को दंडाज्ञा दी और उसके पुत्रों को अपने सामने मरवा डाला। इसके बाद उसने सिदकिय्याह की आंखें निकाली और उसे कांसे की बेड़ियों में बांधकर बाबुल भेज दिया।
बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के राज्यकाल के उन्नीसवें वर्ष में पांचवें महीने के सातवें दिन, बाबुल के राजा नबूकदनेस्सर के राज्यकाल के उन्नीसवें वर्ष में पांचवें महीने के सातवें दिन बाबुल के राजा के सेनापति और उसके अंग रक्षकों के नायक नबूजरअदान ने यरूशलेम में प्रवेश किया। उसने प्रभु का मंदिर, राजा का महल और यरूशलेम के सब घर जला दिए। अंगरक्षकों के नायक के साथ जो खलैदी सेना आई थी, उसने यरूशलेम की चार दीवारी गिरा दी। नगर में जो निवासी रह गए थे, जो लोग बाबुल के राजा के समर्थक बन गए थे और जो भी कारीगर शेष रहे, उन सबों को अंगरक्षकों के नायक नबूजरअदान ने निर्वासित किया। उसने दाखबारियों और खेतों में काम करने के लिए जनसाधारण के कुछ ही लोगों को छोड़ दिया। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय आठ वाक्य एक से चार। यीशु पहाड़ी से उतरे, एक विशाल जनसमूह उनके पीछे हो लिया। उस समय एक कोढ़ी उनके पास आया और उन्हें दंडवत कर उससे उसने कहा, प्रभु, आप चाहें तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं। यीशु ने हाथ बढ़ाकर यह कहते हुए उसका स्पर्श किया, मैं यही चाहता हूं, शुद्ध हो जाओ। उसी क्षण उसका कोढ़ दूर हो गया। यीशु ने उससे कहा, सावधान, किसी से कुछ ना कहो, जाकर अपने कोई याजक को दिखाओ और मूसा द्वारा निर्धारित भेंट चढ़ाओ, जिससे तुम्हारा स्वास्थ्य लाभ प्रमाणित हो जाए। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, इसराइल का इतिहास अद्भुत और आश्चर्यजनक है और कहीं-कहीं बहुत दर्दनाक है। हम सभी जानते हैं इस्राएली जनता ईश्वर की चुनी हुई जनता। ईश्वर ने अपने हथेली पर इस्राएली जनता को संभाला, चलाया, ले चला। लेकिन उसी इस्राएली जनता के साथ क्या-क्या घटित हुआ, इसका बहुत सुंदर वर्णन हमें राजाओं के ग्रंथ में पढ़ने को मिलता है। आज के पहले पाठ में आपने सुना कि किस तरह राजा ज़ेडकिया के जमाने में इसराइल का पतन हुआ। इसराइल का पतन हुआ, बाबुल का राजा नबूकदनेस्सर इसराइल पर, इस यरूशलेम पर आक्रमण किया, यरूशलेम नगर को नष्ट कर दिया, यरूशलेम मंदिर को तहस नहस कर दिया और जो जो अच्छी चीजें थी वहाँ से उठा के ले गया। और उसने राजा ज़ेडकिया को पकड़ा और उसकी दोनों आँखों को नोच लिया, निकाल दिया और बंदी बनाकर वह ले चला। कितनी दर्दनाक हृदय विदारक घटना है। एक ऐसा देश, एक ऐसी प्रजा, एक ऐसी जनता जो ईश्वर की आँखों की पुतली थी, कहाँ से कहाँ गिर गई। कारण बताया गया, बाइबल बताती है कि राजा ज़ेडकिया ने वही किया जो ईश्वर की दृष्टि में बुरा है। उसने वही किया जो ईश्वर की दृष्टि में बुरा है। इस्राएली जनता ईश्वर के पीछे पीछे चल रही थी, राजा ईश्वर के पीछे पीछे चल रहे थे, ईश्वर के वचनों का पालन कर रहे थे, लेकिन एक ऐसा समय आया उन्होंने ईश्वर का तिरस्कार किया और उसका नतीजा उनको भोगना पड़ा। हम पढ़ेंगे स्तोत्र 107 के वाक्य 10 और 11 में लिखा हुआ है, कुछ लोग अंधकार और मृत्यु की छाया में बैठे हुए थे क्योंकि उन्होंने ईश्वर की वाणी से विद्रोह किया और ईश्वर की सलाह को नहीं माना। उन्होंने ईश्वर की वाणी से विद्रोह किया। इस्राएली जनता, विशेष करके इसराइल के राजा, ईश्वर से विद्रोह करने लगे। आप पढ़ेंगे इसायास नबी का ग्रंथ उसके अध्याय 1 वाक्य 5 और 6 में वहाँ लिखा हुआ है, तुम कब तक विद्रोह करते रहोगे? तुम्हारे शरीर पर कहाँ प्रहार किया जाए? तुम्हारा सिर घायल है, तुम्हारा हृदय मूर्छित है और तुम्हारा शरीर पैर से लेकर सिर तक चोटों से भरा हुआ है, क्योंकि तूने विद्रोह किया। विद्रोह का यह नतीजा होता है। आप पढ़ेंगे प्रवक्ता ग्रंथ के अध्याय 19 वाक्य 4 में पाप के बारे में लिखा हुआ है। वहाँ लिखा हुआ है, जो पाप करता है वह अपने आप को हानि पहुंचाता है। मनुष्य जितना ईश्वर से विद्रोह करता है उतना ज्यादा अपने आप को ही हानि पहुंचाता है। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय 15 उसके वाक्य 5 में प्रभु कहते हैं, मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो। जो डाली मुझमें रहती है और मैं जिसमें रहता हूँ वो बहुत फलती है।
क्योंकि मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते। मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते। मनुष्य की एक बहुत बड़ी मजबूरी है या मनुष्य की एक बहुत बुरी आदत है, कोई ईश्वर से अलग रहकर जीवन जीना चाहता है। एक नन्हे बच्चे का उदाहरण लीजिए, इंसान का उदाहरण लीजिए। छोटा बच्चा माँ की गोद में होता है, चलने फिरने लगता, माँ की उंगली पकड़ के चलता है, लेकिन कुछ और आगे बढ़ता है, माँ की उंगली का तिरस्कार करता, अपने से दौड़ना चाहता है, और बड़ा हो जाता है, माँ को देखना नहीं चाहता है। एक ऐसा समय आता है वो माँ का विद्रोह करने लगता है, उसके जीवन में कितनी पीड़ाएँ आ जाती हैं। इसराइलियों ने भी ऐसा ही किया, मनुष्य ऐसा ही करता है। प्रभु कहते हैं मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते। उसी अध्याय यूहन्ना अध्याय 15 वाक्य 6 में पढ़ते हैं, जो मुझसे, जो मुझसे जुड़ा नहीं है उनके साथ क्या होता है। प्रभु कहते हैं वो सूखी डाली की तरह फेंक दी जाएगी, वो सूखी डाली की तरह फेंक दी जाएगी, लोग उसे बटोर लेंगे और जला देंगे। ईश्वर से अलग होकर मनुष्य जीवन जीने का प्रयास करता है तो उसके साथ भी वही होता है जो उस डाली के साथ होता है जो पौधे से, लता से कट जाती है, सूख जाती है, लोग बटोर लेते हैं, जला देते हैं, विनाश ही विनाश। इसराइल के इतिहास के विनाश का यही कारण था, ईश्वर से अलग होना, ईश्वर से विमुख होना, ईश्वर के वचन से हट जाना, ईश्वर के मार्ग से हट जाना। विशेष करके राजाओं ने उस जनता को ऐसे करने के लिए मजबूर किया। आज के सुसमाचार में आपने बहुत सुंदर उदाहरण सुना। वो उदाहरण क्या है? प्रभु यीशु मसीह पहाड़ी पर pravachan सुनाने के बाद एक बहुत बड़ी भीड़ के साथ पहाड़ी पर से नीचे उतर रहे हैं। वचन में लिखा हुआ है, उस समय एक कोढ़ी यीशु के पास आता है और यीशु के सामने दंडवत करता है और क्या कहता है? प्रभु आप चाहें तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं, आप चाहें तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं। प्रभु ने कहा मैं यही चाहता हूं, शुद्ध हो जाओ। और उसी वक्त वो शुद्ध हो गया, उसी वक्त वो शुद्ध हो गया। अब मैं पुरा, पुराने विधान से जो पाठ है और नए विधान से जो पाठ है, दोनों पाठों को आपके सामने रखना चाहता हूं। पहले पाठ में आपने देखा कि राजा ने प्रभु की दृष्टि में जो बुरा है वही किया, प्रभु से विद्रोह किया और किस हद तक पहुंच गया, गुलाम बन गया। आज के सुसमाचार में आपने क्या सुना? आपने सुना कि प्रभु यीशु पहाड़ी पर वचन सुनाने के बाद बहुत बड़े जनसमुदाय के साथ पहाड़ी पर से उतर आ रहे हैं और वहां पर प्रभु के सामने कोढ़ी आता है और यीशु के सामने दंडवत करके कहता है, प्रभु आप चाहें तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं, उस कोढ़ी ने प्रभु के वचनों को सुना। सुनने के बाद ये विश्वास करना शुरू किया कि यीशु चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं, और उसने उसको घोषित भी किया, आप चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं, दुनिया का कोई भी वैद्य मुझे चंगा नहीं कर सकता है, शुद्ध नहीं कर सकता है, प्रभु आप चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकते हैं। प्रभु ने कहा, मैं यही चाहता हूं, शुद्ध हो जाओ। उसी क्षण में उसका कोढ़ दूर हो गया, वो शुद्ध हो गया। हमारे सामने दो उदाहरण हैं। पहला उदाहरण है राजा ज़ेडकिया और उनका विद्रोह, ईश्वर से विद्रोह, और कहां से कहां गिरा। और दूसरा है इस कोढ़ी का उदाहरण, जो जहां पड़ा हुआ था, समाज से तिरस्कृत, समाज से बाहर, अकेले जीवन जी रहा था, परिवार से बाहर जीवन जी रहा था, जिसको कोई वैद्य चंगा नहीं कर सकता था, यीशु के पास आने और समर्पित होने से चंगा हो जाता है। हम सबके अंदर ये दोनों प्रवृत्तियां, ये दोनों मनोभाव हैं। विद्रोह का मनोभाव भी है और समर्पण का मनोभाव भी है। विद्रोह के द्वारा पतन हो जाता है, विद्रोह के द्वारा विनाश होता है, लेकिन समर्पण के द्वारा उत्थान होता है। रोमियो के पत्र के अध्याय सात में संत पौलुस कहते हैं, उसके वाक्य उन्नीस से पौलुस कहते हैं कि मैं जो करना चाहता हूं वो कर नहीं पाता हूं, और जो मैं करना नहीं चाहता हूं वही कर बैठता हूं। गलातियों के पत्र के अध्याय पांच वाक्य सत्रह में भी संत पौलुस ये कहते हैं कि मैं जो करना चाहता हूं कर नहीं पाता हूं, जो करना नहीं चाहता हूं वही करता हूं। हमारे अंदर ये द्वंद्व है, युद्ध युद्ध चल रहा है। ईश्वर के प्रति समर्पित होने का मनोभाव और ईश्वर से विद्रोह करने का मनोभाव। जब तक ये विद्रोह चलता रहेगा तब तक हम अशांत रहेंगे, लेकिन जहां समर्पण शुरू होता है वहां पे हमारा उत्थान हो जाएगा। हम सबके अंदर ही होता है। आज हमें प्रभु के सामने अपने आप को समर्पित करना है। जितना हम समर्पित हो जाएंगे, अपने आप को प्रभु के अधीन करेंगे, अंग्रेजी में कहते हैं सबमिट टू गॉड, प्रभु के अधीन हो जाएंगे, उतना ज्यादा हमारे अंदर शांति का हम एहसास करेंगे, उत्थान का एहसास करेंगे, प्रभु के स्पर्श का अनुभव करेंगे, चंगाई का अनुभव करेंगे। आज हम इस पर मनन करेंगे और अपने आप को जांच करेंगे, क्या मेरे अंदर भी ये द्वंद्व तो नहीं चल रहा है, ये युद्ध तो नहीं चल रहा है? प्रभु के प्रति विद्रोह करना, प्रभु के वचन के प्रति विद्रोह करना, प्रभु के कार्यों के प्रति विद्रोह करना, और दूसरी तरफ प्रभु के प्रति समर्पित करना। अपने आप को समर्पित करना सीखें, हमें शांति मिलेगी। अपनी आंखें बंद कीजिए और इस समय निर्णय लीजिए कि प्रभु मैं अपने आप को तेरे हाथों में समर्पित करूंगा।
मेरे जीवन के जो पतन है, मेरे जीवन में जो विनाश के चिन्ह दिखाई देते हैं, मेरे जीवन में कई प्रकार की विडंबनाएँ हैं, मैं जानता हूं इसका मुख्य कारण मैं हूं, क्योंकि मैं तुझसे विद्रोह करता हूं, मैं तेरी वाणी के अनुसार नहीं चलना चाहता हूं। प्रभु, आज से मुझे पूरी तरह से समर्पित होना सिखाइए। आज मैं पूरी तरह से नम्र बनकर तेरे सामने समर्पित हो जाऊं, ताकि मैं तेरे अनुग्रहों का अनुभव कर सकूं।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।